Okay, so riding the Hero Impulse again. और ये मोटरसाइकिल जो है, ये पर्टिकुलर मोटरसाइकिल सागर भाई की है और मैंने जो सबसे पहले इम्पल्स लाई थी वो यही मोटरसाइकिल थी। एंड इसका रिव्यू वीडियो आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वो भी देख सकते हैं बाद में। तो यार ये मोटरसाइकिल मुझे इतनी प्यारी लगती है ना, स्टॉक इम्पल्स, क्योंकि यार इसका इंजन इतना स्मूथ है, इतना रिफाइंड है। ऑब्वियसली पावर उस लेवल की नहीं है जितनी एक्सपल्स में है। Refinement, the feel of riding and the sound this engine makes, बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है। और दूसरी बात ये भी है कि सागर भाई ने इसमें इतने टाइम में इतने मॉड्स कर रखे हैं ना, एस्थेटिक मॉड्स, performance मॉड्स और व्हील्स भी इसके मॉडेड है। तो अभी बात करते हैं उन्हीं मॉड्स की। इस मोटरसाइकिल का पर्पस क्या रहा है, मतलब स्टार्टिंग से सबको पता है Impulse was the first dual sport motorcycle in India. उस टाइम पे भी इसमें जो हार्डवेयर था वो टॉप नॉच था, शोआ के सस्पेंशन थे यार इस मोटरसाइकिल में, तो उस टाइम पे होना ये चीज़ बहुत बड़ी बात थी। हालांकि इतनी ज़्यादा you know चली नहीं मोटरसाइकिल इंडिया में, बट अब इस मोटरसाइकिल का क्रेज़ फिर बढ़ रहा है। सबको पता है Impulse is an allrounder. डेढ़ सौ सीसी मोटरसाइकिल है पर सब कुछ कर लेती है, पावर is also reusable. बाकी Hero Impulse की मैंने एक और वीडियो डाली हुई है जिसपे karizma engine लगा हुआ है, तो उस इंजन के साथ तो ये और ज़्यादा एक्सप्लोसिव हो जाते चलाने में। बट या वो थी stock motorcycle aesthetically, but this is a completely different motorcycle aesthetically. तो अभी मैं इसे चला रहा हूँ, आप एग्जॉस्ट की साउंड सुन रहे हैं, इसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है और इतनी खूबसूरत आवाज़ है ना इस एग्जॉस्ट की, मतलब मज़ा आ जाता है इसे चलाने में। और एक और बात ये भी है कि इंजन जो था वो हीरो से सोर्स नहीं था, वो होंडा से सोर्स था, तो it is a very smooth refined engine. Sound भी इसका इतना रिफाइंड है इवन विद this exhaust, तो बिल्कुल प्रैप वाली आवाज़ है, इतनी परफेक्ट है, full of bass, full of character. और इवन इसे चलाने का जो ओवरऑल फील है ना वो भी बहुत बेहतरीन है मेरे हिसाब से। तो मतलब इसे चलाने में हमेशा मज़ा आता है। अब ऑफ रोड में तो मैंने इसे ज़्यादा चलाया नहीं है क्योंकि मैं इसे सही में नहीं चला पाता हूँ ऑफ रोड में। सागर भाई ने इसे अपने हिसाब से स्पेक कर रखा है, हैंडल बार वगैरह, और मुझसे तो नहीं संभलती है ये, बट हाँ सागर भाई इससे अच्छे खासे करतब दिखा देते हैं ऑफ रोड में। ये पर्टिकुलर मोटरसाइकिल उन्होंने टू थाउजेंड सिक्सटीन में ख़रीदी थी शायद, या फिर ये ये तो वैसे ट्वेंटी सिक्सटीन मॉडल ही है, पर उन्होंने ये ट्वेंटी सिक्सटीन मॉडल तब ख़रीदा था जब ये डिसकंटिन्यू हो चुकी थी, तो बहुत मुश्किल से सोर्स करके ये मोटरसाइकिल उन्हें मिली थी। तब से उनके पास वो काफ़ी मॉड्स हो रखे हैं, अभी दिखाएंगे आपको सारे मॉड्स इसमें। मेरे हिसाब से तो यार aesthetically this motorcycle is absolutely perfect. जो एक कमी इस मोटरसाइकिल में वो है यार पावर की। अब एक्सपल्स चलाने के बाद, एक्सपल्स का you know आपको पता है एक्सपल्स की हवा चल रही है अभी, एक्सपल्स का ज़माना चल रहा है, तो एक्सपल्स की जो performance है ऑफ रोड में वो तो भाई मैच कर ही नहीं सकती कोई मोटरसाइकिल। तो चाहे आप हिमालयन ले आओ या ए डी वी ले आओ, कुछ नहीं होने वाला।
जितनी तगड़ी performance आपको मिलने वाली है एक्सपल्स में ऑफ रोड में, उतनी तो आपको कोई मोटरसाइकिल नहीं देने वाली, जब तक ऑब्वियसली हिमालयन में रैली वाला सेटअप नहीं आ जाता। एक्सपल्स जितनी पावर लाने के लिए इम्पल्स में बहुत खर्चा करना पड़ता है यार, मतलब इंजन स्वैप या फिर engine rebuild, big bore, available हर चीज़ है इस मोटरसाइकिल के लिए। आपको जितने मॉड्स करने हैं इस मोटरसाइकिल में अवेलेबल है। इंजन आपको जितना बड़ा करना है आप कर सकते हैं। मैंने टू थर्टी सी सी वाली इम्पल्स की भी वीडियो बना रखी है, अगर आपको वो देखनी है। It was मतलब totally properly specced up motorcycle अमान भाई की, टू थर्टी सी सी का बिग बोर और क्लोज रेशियो गियर बॉक्स, मतलब वो वीडियो आप चेकआउट करो, बहुत तगड़ी है वो। और उसकी performance तो मतलब बहुत तगड़ी थी मेरे हिसाब से in comparison to this the stock Impulse. अब मैं ये नहीं बोलूँगा कि performance इसमें बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि अपने टाइम पे तो इस मोटरसाइकिल ने सबको धूल चटाई है। थर्टीन बी एच पी की मोटरसाइकिल है, thirteen point four N M का टॉर्क प्रोड्यूस करता है इसका hundred and forty nine C C का engine, super smooth super refined, बार बार बोलूँगा क्योंकि obviously it's a Honda motor. और एग्जॉस्ट का साउंड सुन के तो मुझे भाई साहब मज़ा ही आ जा रहा है। एक प्रॉब्लम हमेशा से रही है हीरो की मोटरसाइकिल्स में यार, वो है गियरिंग की। इसमें भी है, एक्सपल्स में भी है, और जो उनकी नॉर्मल कम्यूटर क्लास मोटरसाइकिल्स है ना, स्प्लेंडर और मतलब बाकी ग्लैमर वगैरह, उनमें भी है। उनकी गियरिंग बड़ी वियर्ड है, मतलब फर्स्ट में आप गाड़ी चढ़ाई पे चढ़ाओगे चीखें निकल जाएगी गाड़ी की, रेड लाइन हो जाएगी, आप सेकंड डालेंगे एंड गाड़ी वॉक डाउन हो जाएगी। तो मतलब गाड़ी अपने फुल पोटेंशियल में चल ही नहीं पाती है। इसमें भी अगर आप इसे किसी स्टीप इंक्लाइंड में ऑफ रोड में चढ़ा रहे हैं तो आपने बिल्कुल गाड़ी के घोड़े खोल रखे हैं। And obviously thirteen B H P की मोटरसाइकिल है तो धीरे धीरे पावर लॉस करेगी, तो जैसे ही आप गियर डाउन करते जाएंगे ना गाड़ी रेड लाइन हो जाएगी, और रेड लाइन के बाद अगर आप आप शिफ्ट करेंगे तो फिर गाड़ी वॉक डाउन हो जाएगी। <laughs> तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कत है इस मोटरसाइकिल में। पर अभी मुझे इसे चलाने में बहुत मज़ा आ रहा है एंड हमेशा ही मज़ा आता है जब भी मैं मोटरसाइकिल चलाता हूँ ये वाली। और एक और इसमें जो बहुत बढ़िया चीज़ है वो ये है कि इसमें जो व्हील्स है वो स्टॉक सेटअप पे नहीं है। This motorcycle is wearing a twenty one inch front wheel and an eighteen inch rear wheel. Stock motorcycle में नाइनटीन सेवनटीन आते हैं, आगे नाइनटीन पीछे सेवनटीन, और इसमें नॉबीज़ भी डले हुए हैं। तो इसका जो ऑफ रोड में performance है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है नॉर्मल मोटरसाइकिल से, नॉर्मल स्टॉक इम्पल्स से। तो ये और एक बात है। प्लस इसकी हाइट ऑब्वियसली इतना बड़ा व्हील सेटअप इसमें चल रहा है, इसकी हाइट बढ़ चुकी है और वही इसकी ग्राउंड क्लियरेंस भी बढ़ चुकी है। वैसे तो स्टॉक इम्पल्स में जो ग्राउंड क्लियरेंस आती है वो इतनी है कि <laughs> आप पहाड़ चढ़ा दो उस मोटरसाइकिल को अगर गाड़ी वॉक डाउन ना करे। <laughs> तो two forty five M M की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस उस टाइम थी जब ये स्टॉक व्हील सेटअप पे थी, अब तो और ऑब्वियसली बढ़ गई होगी। एंड अगर मैं बाकी चीज़ों की बात करूँ तो ब्रेकिंग सेटअप इस मोटरसाइकिल का डिसेंट है। पिछले तो इसमें डिस्क नहीं है क्योंकि आता ही नहीं था, और फ्रंट में इसमें एक बहुत छोटा टू फोर्टी एम एम का मेरे ख्याल से डिस्क लगा हुआ है जो बहुत ज़्यादा डिसेंट performance देता है। बहुत ज़्यादा भयंकर तो नहीं बोल सकते क्योंकि ऑब्वियसली सस्पेंशन ट्रैवल जिन मोटरसाइकिल में ज़्यादा होता है उनकी ब्रेकिंग performance बहुत ज़्यादा टॉप नॉच नहीं रहती है अभी भी। तो या braking performance is decent, rear brakes इसके ठीक ठाक है। एंड जैसे कि मैंने बताया दुनिया भर के मॉड्स अवेलेबल है इम्पल्स के लिए, तो भैया डिस्क रेयर वाला भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि अमान भाई की गाड़ी में लगा हुआ था। ऑब्वियसली आपको वो वीडियो चेकआउट करनी है तो बाद में देख सकते हैं इस वीडियो के बाद। रेव मैच करूँ, रैप साउंड है यार बिल्कुल। और नॉबीज़ में भी इतनी तगड़ी लीन करती है मोटरसाइकिल, मतलब ग्रिप की कमी नहीं होती ना रोड पे ना ऑफ रोड पे। <laughs>
Okay, so this right here is the motorcycle, the Hero Impulse. और एक बार स्टांस चेक करो यार इस मोटरसाइकिल का, मतलब इतनी परफेक्ट लग रही है ना, लग रही है स्टॉक इम्पल्स जैसी, प्रॉपर dirt bike वाला इसका स्टांस है। और एक बार आपको क्लोजअप शॉट्स में इसके देता हूँ। तो फ्रंट में इसमें लगा हुआ है के टी एम का रेप्लिका एम एक्स हेडलैम्प, और इतना तगड़ा लग रहा है ना ये। एंड ये भी जो है के टी एम वाला ही फेंडर है, और ये original K T M hand guards हैं जो इस मोटरसाइकिल में बहुत ज़्यादा परफेक्ट लग रहे हैं। एल ई डी इंडिकेटर्स भी डले हुए हैं इसमें। दूसरा इसमें जो मैं आपको बता रहा था, इसमें इक्कीस इंच का फ्रंट व्हील लगा हुआ है and it's running on ninety ninety twenty one inch Ralco नौ बीस। तो yup, very very nicely specced up. इसमें फोर गेटर्स लगे हुए हैं और सस्पेंशन ट्रैवल आप देख रहे हैं इम्पल्स का इतना तगड़ा है। ग्राउंड क्लियरेंस भी बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा है इस मोटरसाइकिल की। एंड ये इम्पल्स का स्टॉक टैंक है इलेवन लीटर्स का, और स्टॉक श्राउड्स बहुत ज़्यादा सुंदर। और ये है इस मोटरसाइकिल का पार्टी पीस, मतलब ये जो एग्जॉस्ट है ना, ये अब सोर्स करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, और इसकी जो ओवरऑल क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा एपिक है। एंड ये इसका जो रेयर स्टांस है, मतलब कहीं से भी मोटरसाइकिल ना ऑड नहीं लगती है, बहुत ज़्यादा बेहतरीन लगती है। और जिसकी टेल है, that has been the main highlight of this motorcycle, मतलब हमेशा से ही बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खूबसूरत इसकी टेल लगती है मुझे तो। एंड बहुत ज़्यादा मेहनत भी लगी इस मोटरसाइकिल को बनाने में, तो जो भी इस मोटरसाइकिल को अब ख़रीदने वाला है उसको तो बिल्कुल ख़जाना मिलने वाला है बना बनाया। की सीट भी कस्टम मेड है, कस्टम मेड और specially specced up according to the owner. तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा था इसकी सीट को बनाने में भी, बट बन गई थी आखिरकार। एंड इम्पल्स में बॉक्स टाइप स्विंग आर्म आता था, जैसा कि आप देख सकते हैं। और पिछला जो इसका व्हील है वो वन ट्वेंटी एटी एटीन है, तो this is an eighteen inch spoke wheel. अच्छा खासा स्टांस आ रहा है। इसकी टेल की क्वालिटी तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है।
तो बहुत ज़्यादा क्लीन है यार मोटरसाइकिल और परफेक्ट टेल है, ज़्यादा लंबी नहीं ज़्यादा छोटी नहीं, perfect. L E D indicators, number plate और टेल लैम्प भी इसमें लगा हुआ है। तो यहाँ पे it's properly legal, मतलब obviously this is not legal but this is a properly legal motorcycle. और इसमें जो हैंडल बार लगा हुआ है वो है के आर पी का M x handle bar, perfect इसकी हाइट है और बहुत ज़्यादा मजबूत ये हैंडल बार रहा है। ग्रिप्स भी इसमें लगी हुई है कस्टम वाली और बहुत ज़्यादा प्रीमियम फील देती है। और इस मोटरसाइकिल में प्रॉपर डी सी इलेक्ट्रॉनिक्स कर दिए गए हैं बाय the owner, तो ये सब चीज़ें भी इसमें हो रखी है छोटी छोटी। This this motorcycle has got a kill switch too. तो यप, छोटी छोटी चीज़ें जो अपनी मोटरसाइकिल को बेटर बनाती है वो सब इसमें हो रखा है। एंड इंजन भी इसका सिल्वर कलर का है, बहुत ज़्यादा बेहतरीन। These are K T M foot pegs और इस मोटरसाइकिल में तो बहुत तगड़े काम करते हैं ये। एंड दुनिया भर के स्टिकर्स जो बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। और इम्पल्स में किक भी आती थी, obviously it's a carburetted motorcycle, तो उसमें किक भी थी। इसमें फोम फिल्टर डला हुआ है, इसमें री रेटिंग हो रखी है। तो मतलब performance से रिलेटेड स्टॉक इंजन में जितना कुछ हो सकता था उतना कुछ इस मोटरसाइकिल में हो रखा है। एंड मेरे हिसाब से इससे ज़्यादा बेटर, इससे ज़्यादा बढ़िया स्टांस वाली इम्पल्स ढूंढना, मिलना, बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा अब। वाह, इस मोटरसाइकिल को मैं बहुत देर तक घूर सकता हूँ यार, मतलब it's almost perfect in my opinion. तो अब मैं आपको जल्दी से इसका एग्जॉस्ट नोट और सुना लेता हूँ। Kill switch is off, start हो गई एक टच में, and this is the idle. बहुत ज़्यादा क्लीन साउंड है यार इस मोटरसाइकिल की और full of bass and character.
Okay, so this was all about this beautiful Hero Impulse, and yep, this is it. Like, share, subscribe. Link is in the description for the Instagram handle, and as always, ride safe and keep riding hard.